तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि काफी सारे जो क्रिएटर होते हैं वो यूट्यूब पे अपनी वीडियो अपलोड करते हैं और वीडियो अपलोड करने के दौरान हमें वीडियो की डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना पड़ता है, वीडियो के बारे में भी, और इसके अलावा हमारे जो अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जो लिंक होते हैं, जैसे फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, हमारी वेबसाइट है या ब्लॉग है या फिर और कुछ भी है, हमें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिखना पड़ता है। लेकिन एक बड़ी समस्या ये है नए क्रिएटर के सामने कि उनको ये सारी जो चीजें हैं वो जब भी वो वीडियो अपलोड करते हैं तो बार-बार लिखना पड़ता है। अब यार एक ही चीज को हम बार-बार लिखेंगे तो हमारे सामने एक बड़ी समस्या आ जाती है और वाकई में नए क्रिएटर के सामने एक ये बड़ी समस्या है। तो देखिए, इस समस्या का छुटकारा हम कैसे पा सकते हैं, कैसे हम हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे सोशल मीडिया के लिंक एक बार ऐड करने के बाद वो कभी भी चेंज नहीं हो, जब हम चाहें तभी चेंज हो, जैसे ही वीडियो अपलोड करें ऑटोमेटिक है हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ जाए। तो भैया इसी समस्या का समाधान इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपको भी अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में बहुत सारा मैटर लिखना है और बार-बार लिखने से अगर आप बचना चाहते हो तो वीडियो के साथ वो आप बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए, आपको पता है कि जब भी अपन वीडियो अपलोड करते हैं तो उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमें काफी सारी चीजें हैं वो ऐड करनी होती हैं। एक तो देखिए, वीडियो का जो टाइटल होता है और वीडियो का जिस टॉपिक पर हमने बनाया वो डिस्क्रिप्शन में तो बदलता है, लेकिन कुछ ऐसी भी चीजें होती हैं जो बाय डिफॉल्ट हमें रखना पड़ता है, क्योंकि हमारे जितने भी सोशल मीडिया के जो लिंक होते हैं वो कभी बदलते नहीं। एक बार हमने सोशल मीडिया अकाउंट क्रिएट कर लिया तो लिंक हमारा बन गया, बार-बार उसे हमें अपडेट करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन समस्या तो यह भी है कि डिस्क्रिप्शन में हमें बार-बार लिखना पड़ता है, तो भैया ऐसा आपको नहीं करना है, क्योंकि यहां पे देखिए यूट्यूब के द्वारा एक फैसिलिटी दी गई है जिसे अपन default setting के नाम से जानते हैं। अगर आप एक बार अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन की default setting कर देते हो तो बार-बार आपको डिस्क्रिप्शन लिखने की कोई आवश्यकता है वो नहीं पड़ेगी। अब ये default setting आप कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए तो मैं आपको अपने पीसी की स्क्रीन पर लेकर चलूंगा और वहां पर आपको थोड़ी डिटेल से जानकारी वो दूंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने चैनल का ytstudio open कर लेना है। अगर आप एक मोबाइल यूजर हो तो आपको अपने चैनल को किसी भी ब्राउजर में ओपन करके ytstudio के डैशबोर्ड में इस तरह से आपको आ जाना है। अब default setting बताने से पहले यहाँ पे आपको कुछ दिखाना चाहूंगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे एक मेरी जो वीडियो है वो ओपन कर रखी है। अगर इसके डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे दिखाऊं, शो मोर पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं तो आप यहाँ पे देखोगे इस video description में इस वीडियो के बारे में कुछ थोड़ी जानकारी यहाँ पे दे रखी है, टाइटल यहाँ पे लिख रखा है। यहाँ पे देखिए कुछ लिंक हमने डाल रखे हैं, नीचे हमारे सोशल मीडिया के लिंक है वो डाल रखे हैं। हालांकि जब भी मैं यहाँ पे वीडियो अपलोड करता हूँ तो ये जो नीचे वाले लिंक है वो बार-बार मुझे यहाँ पे ऐड नहीं करने पड़ते हैं, क्योंकि एक बार हमने इसको ऐड कर दिया, जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे ऑटोमेटिक ये है यहाँ पे आ जाएंगे।
चलिए आपको एक बार मैं दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे अपने कोई भी एक छोटी सी वीडियो है मैं आपको अपलोड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए मैं अपलोड कर रहा हूँ और यहाँ से हमारी वीडियो, ये वीडियो छोटी सी, और इसको यहाँ पे ड्रैग करते हैं और यहाँ पे ला के छोड़ते हैं। अब जैसे दोस्तों आपने यहाँ पे वीडियो अपलोड होती है तो देखिए वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन है कुछ इस तरह से वो ओपन हो जाती है। अभी तो देखिए हमने वीडियो है वो अपलोड ही कर रहे थे, डिस्क्रिप्शन में तो हमने कुछ लिखा ही नहीं, फिर भी आप यहाँ पे देख रहे हो कि हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे देखिए कुछ लिंक हैं, सोशल मीडिया के लिंक हैं, वो ऑटोमेटिक आ गए। तो ये होती है वो default setting. चलिए मैं आपको बताता हूँ कि अब आप ये default setting कहाँ से करोगे। तो दोस्तों इसके लिए आपको डैशबोर्ड में वापस आना है, यानी ytstudio के डैशबोर्ड में आना है और यहाँ पे देखिए नीचे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, जहां पर लेफ्ट साइड में काफी सारे मेनू आपको दिखाई देते हैं या ऑप्शन दिखाई देते हैं। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई देता है, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे इस पे आप क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर और सेटिंग है आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पे एक सेटिंग आपको देखने को है वो मिल जाती है जिसका नाम है अपलोड डिफॉल्ट्स, ठीक है। इस वाले लिंक या ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर तो आपको यहाँ पे टाइटल है वो दिखाई देगा। हालांकि टाइटल तो हमारी वीडियो के अनुसार हर बार बदलता रहता है, तो बाय डिफॉल्ट टाइटल तो हमें यहाँ पे डालना ही नहीं। फिर भी आपका कोई ऐसा एक कीवर्ड है जो बार-बार आपको लिखना पड़ता है अपने टाइटल में, वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन, ठीक है। अब ये नीचे डिस्क्रिप्शन का कॉलम है। अब यहाँ पर जो भी आप लिखना चाहते हो, जैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है, हमारे जो सोशल मीडिया के लिंक है वो हमने यहाँ पे ऐड कर रखे हैं, ठीक है। जो भी आप लिखना चाहते हो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आप लिख दो। जैसे आपके जो भी सोशल मीडिया के लिंक हैं, लिंक को आपको कॉपी करना है, इसी के अंदर लाके आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। और फिर लास्ट में यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे कुछ लिख देता हूँ आपके लिए ताकि ये सेव वाला ऑप्शन एक्टिव हो जाए। यहाँ पे चलिए ये चीज मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ये देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। और यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे ना तो आपकी जो default setting है वो सेव हो गई। अब जब भी आप वीडियो अपलोड करोगे ना तो आपको बार-बार लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों इस प्रकार से अपन अपनी वीडियो की default setting कर सकते हैं, शायद आप समझ गए होंगे। इसके अलावा default setting को लेके आपके और भी कोई सवाल हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हो सके तो शेयर भी कर देना। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।